के कालिदास बधर आजे नाटक छे ए नाटकनी अंदर खक्त बेपातर छे ए बेपातर नी वद करेली छे तो जे असाड का एक दिन तेमनू जे नाटक छे ए नाटक मा थी थोड़ोक भाग अईया कालिदास का प्राणी प्रेयाम सीठ सक लई अने अहीं आपको आमा आवियो छे तो आज ये नाटक छे ए नाटक ने अंदर मुख्य बे पात्र छे एक छे मल्ली का अने बिजू छे कालीदास तो कालीदास से कालीदास जेरे एक बगीचानी अंदर फरता हो जे थोड़ीक आपड़े ए जे ये नाटक छे ए नाटक ने थोड़ोग परीचे लेए तो कालीदास से कालीदास बगीचामा फरता हो छे त्यारे अचानक ज उपर थी एक हंस छे एह हंस कोई ना बाण वागवा थी नीचे आविने पडे छे अंस नहीं पन सुझे के एक हरीन सावा केले के हरननु बच्चु जे बरार कालीदास से कालीदास जेरे फरी रहा होई छे त्यारे एक हरननु बच्चु होई छे ये हरननु बच्चु कोई तेने बाण मारे छे तो ए घायल थाई अने तेमनी पासे आवीने पड़े छे तो कालिदास से ए कालिदास सु कहे छेम नाटियकार ने यह कहना चाहे ले कि लिखक छे लिखक या नाटक ने इंदर सु किदुझे कि ओ मेसेज लोको समक्स रजु करवा मागे छेम यह संदेश आपकवा मागे छे के आपने कोईने जीव आपी शकता नथी यहले के आपने कोईने प्राण आपी शकता नथी तो आपने कोईना प्राण पन लेवानो अधिकार नथी आव नाटियकार यहले के मुहन राकेस छे मुहन राकेस आजे नाटक छे ये नाटक दोरा आउँ संदेश आपपवा मागे छे तो यहाँने किदू छे के आपणे कोईने प्राण आपी हाती वान दूकर आपी हाता है धूकरता बच्यावनार जे छे ते महान छे ले आब ये संदेश चे संदेश आ नाटक दोर आपन ने मड़े छे के मारवा वाड़ा करता जे बचावनार छे ये बचावनार व्यक्ती महान गणाई छे तो वस्तुत हो दंतूल ने सिसु हिरन सावक को घायल कर दिया है इसलिए इस प्रकार का व्यंग बाण लेखक उस पर ही चला तेहले के जे दंतूल छे लेके सिकारी छे ये सिकारी एसु करिवा चे पोताना बाण थी ये जे हरणनु बच्चिव छे ये हरणना बच्चाने गायल करी दिदू होई छे तो जे मुहन राकेश छे नाटियकार ये नाटियकारे व्यंग बाण व्यंग बाण इतले के कटाक्ष पून भासामा तेमने जे दंतूल छे लेके जे सिकारी छे सिकारी ने कटाक्स पून भासा मा तेमने वियंख बाण छोडेला छिले के तेमने उपर कटाक्स रुपे पूता नो जि विदना जि विदना तेमने बतावी जें अतोह यहाँ पर जीव दया की बात बता कर कालिदास का प्राणी प्रेम प्रकट कहले के यहां जीव दया जीव दया एटले के कोईपन प्राणी होई तो ए प्राणी नो जहरे मुस्केली मा होई तो आपने यहनों जीव बच्चावो जोई है तो कालीदास दोरा आजे नाटक छे नाटक ने अंदर जीव दया नी वात कालीदास ना प्राणी प्रेम दोरा बताव पॉआाम। बनी जाए छे केम के रोज आपने तेमने खावानू चण नेव नाखिये छिए औने रोज टाइम थाए त्यारे ते खावा आवे छे औने एवी जिरी ते पसु निवाद करिये कोई कुत्रा छे बिलाडा छे गाई छे तो ए पण सुझे के रोज ये रोज जो तमे टाइम छे अत्तह उनका हनन नहीं होना चेले क्या आपड़ा मित्रो छे तो आपड़े तेमने मारवा जोईए नहीं तेमने नुकसान पहुंचाडू जोईए नहीं परियावरण की रक्षा के लिए पसु पक्षियों का अनन्य महत्व है मानव जीवन विकास में प्राणियों का ब चाहिए हवेसु किदू छे यहां कि यहां एक बिजोपन संदेश आपवा माव जे जे कालेदास नूँ जे आप प्राणी प्रेम छे इनाटक दोरा के परियावरण छे ए परियावरण नू रक्षन करवा माटे पसु पक्षियों चे पसु पक्षियों नू महत्व रहेलू चे बरार तो ए तमने पन खबर हसे के पसु पक्षियों चे पसु पक्षियों के भी लिते परियावरण नू रक्षन करे चे बराबर तो ए परियावरण नू रक्षन करवा माटे आमनू अनन्य महत्व चे अने मानव जीवन ना विकास माटे पन प्राणी नू योगदान ब्राहेलु छे मानव जीवन ना वीकास माँटा आपडी जो ये तो गाई भैंस छे तो ये गाई भैंस दोन डेरी उद्योंगह ने ऊचे और cy坐 हे लå ना घंळा प्राणि द रवन आपके डिरूर नेव फ्यार थाई माणव जीवन ना विकास माटे प्राणियों चे प्राणियों नूँ वधारे योगदान रहेलू छे प्राणी मानवी के साथी है इसलिए हमें उनका रक्षन करना चाहिए इलेके प्राणियों छे, ये प्राणियों मनुष्यना मित्रों छे, माटे आपड़े प्राणियों रक्षन करवू जोईए, केमके प्राणी छे प्राणी द्वार आपनने घणिबदी वस्तुओ मडे छे, पची परियावरन छे, परियावरन ने परियावरन रक्षन करवा मा पुछिवा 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 हरीन सावक के सरीर से लहू टपक रहा है वसु छे कि एक कालीदास छे एक कालीदास एक हरीन सावक एले के एक हरण नू बच्चु छे ए हरण ना बच्चा ने लई अने प्यार एले के तेने प्रेम थी तेना सरीर हाथ फेरवता फेरवता तेने प्रेम करता करता लई ने आवे अई यां सब्दा आपेवेशे पुछकारता तो पुछकारतानो अर्थ थसे प्यार जताना इलेके सुथ हवी छे के हरण नुझे बच्चू छे ये हरण ना बच्चाने कोई ये बाण मार्यु छे तो एना सरीर माथी लोई निकड़े छे तो ए लोई निकरतू होई छे ए कालिदास से कालिदास जुवे छे तो कालिदास से कालिदास तेना सरीरे हाथ फेरवता फेरवता तेने प्रेयम करता होई इविरी ते प्यार जता बतावता हम हाथ फेरवता फेरवता इह हरण ना बच्चाने लईने आवे छे पने एना सरीर म ना थे लोई नी करतू खोई छे, काली दास हम जीएंगे हरीन सावक, जीएंगे न, एक बान से आहत होकर हम प्राण नहीं देंगे, हमारा सरीर कोमल है, तो क्या हुआ, हम पीडा सह सकते हैं, एक बाण प्राण ले शकता है तो उंगल्यों का कोमल स्पर्स प्राण दे भी सकता है हमें नए प्राण मिल जाएंगे हम कोमल आस्तरण पर विश्राम करेंगे हमारे अंगों पर दुरूत का लेप होगा कल हम फिर वनस्थली में गुमेंगे कोमल दुर्वा खाएंगे न खाएंगे न इले कालिदास से ए कालिदास ए हरण ना बच्चाने पूताना हाथ मा पकड़ी अने तेनी साथे वात करतो होई इविरी ते कालिदास से कालिदास तेमनी हरण ना बच्चानी साथे वात करता करता आवे चे यने कहे चे के हम जीएंगे हरिन सावा के लिए के तुँ जीवी सहरण ना बच्चा हैं एक बान चे एक बाने तने आहत अहत इडिले के घायल एक बान चे एक बाने जो तने घायल करी दीदू तो के तारा प्राण जसे नई के आपड़ू सरीर भले कोमड होई केम के हरन छे तो हरन नू सरीर क्यों छे एकदम कोमड होई छे तो केह छे के तारू सरीर भले कोमड होई तो सू थवियें तू पन पीडा सहन करी सके छे लेके तने एक बान वागियु छे तो तारा मां पन सहन सकती छे तने पन भगवाने पीडा सहन करवानी सकती आपी छे तो के भले तारों सरीर कोमड होई तू पन पीडा सहन करी सके छे एक बान छे लेके एक बान जीव लई सके छे तो मनुष्यनी जे आंगडियोंनो स्पर्स छे ये स्पर्स तमने जीव आपी पाण सके छे तो ये कहाँ छे के हमें नए प्राणे ले कहाँ छे के हरणना बच्चाने कालिदास कहाँ छे के तने नव जीवन दान मर से हैं हम लुक कोमल ले कहाँ छे के आपने कोमल आस्तर अने ले के आसन पर बेसी सुह हैं आश्तर अने बिशों ना अथवा बिस्तर तो कालिदास से कालिदास से हरण ना बच्चा माटे एक आसन मंगावे चे कोमड आसन त्यानी ऊपर त्याने बेसाडे चे अनने कहे चे कि आपने कोमड आसन पर बेसी सु अने हमारे अंगो पर लेके तने जे जग्या है बाण वाग्युचे तिया गड़ी धुरूत का लेप करेंगे लेप होगा इले धुरूत इले गी के गीनी गीनो लेप करवा मा आउसे केम कि ये समय सुख तो ये समय तो कहिंग आवी धवाओ के वोगातू ने कोई जड़ी बुद्ती हो ये तो जड़ी बुट्ती वाति अने आनो रसनी वुलगावा मा आवे अथवा तो घी नी वुलगावा मा आउसे अने तारो जे घाव छे अत्वा जे पीडा छे पीडा दूर थाई जसे काले आपने फरी थी वनस्थली लेके वन की भूमी बलावर वनस्थली एटले वन की भूमी एटले के जियां जंगल जेऊँचे बगीचो छे ए जग्या उपर काले आपड़े फरी थी फरवा जैसू अने कोमड दुरवा खाएंगे लेके तू फरी थी काले ए वनमा तू फरवा जैस अने तू काले फरी थी ए कोमड कोमड दुरवा दूरवा एले दूब लेके तु ये कुमर कुमर पांदरानी पट्तियो छे बड़ार एतु काले खईस आवी रिते कालीदास से एक कालीदास हरणना बच्चा साथे वाद करे छे मल्ली का यह आहत हरिन सावक यहां ऐसा कौन व्यक्ति है जिसने इसे आहत किया क्या दक्षिन की तरह यहां भी मल्लीका चे मल्लीका जुवे छे कालीदासना हाथ मां तो यह जुईने कहे छे के यह इले के आहत आहत इतले के आ घायल हरणनू बच्चू अहिया कि वी रिते हैं अहिया आहत इले सु दसे घायल तो मल्लीका चे मल्लीका जुवे छे के आ हरणनू बच्चू घायल थायलू हरणनू बच्चू अहिया के वी रिते हैं अहिया कोण इवु व्यक्ती चे के जे आरिते प्राणियों ने घायल करे चे अत्वा प्राणियों नो सिकार करे चें के सु अवे दक्षिन नी जे महिया पन लोको प्राणियों नो सिकार करवा लागिया चे आव मल्लीका चे मल्लीका कालिदास ने कहे चे कालिदास आज गाव प्रदेश में कई नई आकरूतिया देख रहा हूँ जरूखे के पास जाकर आसन पर बैठ जाता है राजिय के कुछ कर्मचारी आये थे हरिन सावक को वक्स से छटा कर थप थप आने लगता है हम सोएंगे हाँ हम थोड़ी देर सो लेंगे तो हमारी पीडा दूर हो जाएगी परन्तो उससे पहले हमें थोड़ा दूद पी लेना है मल्लीका थोड़ा दूद हो तो किसी भोजन में ले आओ अवसु कहेजे के कालिदास से कालिदास मल्लीका ने कहेजे के आजे गाँ प्रदेस मेले के आजे आपड़ा गाँ औने आपड़ा गाम नो जे विस्तार छे विस्तार नियंदर आजे कई नई आकरूती आए नई आकरूती आए एले के आजे आकरूती आए एले सकल पण यह सुद आछे मनुष्य आजे के जे मानसों ने आपड़े जुएा न थी इवा किटलाई और परिचीत मानसों आजे आपड़ा गामना विश्तारमा फरी रहा छे तो कालिदास से कालिदास जे जरूखे एले के जे बारी होई चे बारी नी होई चे तिया आगड़ी आसन लए अने तिया आगड़ी बेसी जाए चे अने ते जुवे चे क्यावा आव परिचीत लोकों आजे आपड़ा गामना विश्तारमा घणा बदा फरी रहा छे राज्ये के कुछ कर्मचारी आये है अने राज्ये ना थोड़ा कर्मचारी ओ सैनी को साथे आजे आविया छे हरीन साव को वक्स में छटा कर थप थपाने लगता है अवेसू करे छे कालिदास से कालिदास हरीन साव के लेके हरणनू छे बच्चू छे ये हरणना बच्चा ने वक्स वक्स इले छाती ये लगावे छे अने तेने थप थपावा लागे छे तियार बाद कालीदास से कालीदास हरणना बच्चा साथे वाद करता कहे छे के तू घायल थाई गईू छें तो के आजे आपने सुई-सुई एमिले के तू घायल थाई गईू छे तो के तू सुई जायें आराम कर तो के तारी जे पीडा छे तने जे दूख थाई रोई छे ए दूख तने आराम थसे, आमेले के तू थोड़ी वार सुई जैस, तो तने जे पीडा थाई छे, ए पीडा मा तने आराम थसे, परन्तु यहनी पहला थोड़ूँक दूध पीले, क्यमके ए हरणनू बच्चू छे, हरणनू बच्चू नानू होई छे, तो ए खावानो खोरा थोड़ू दूध पीले, उसारुयम तो कालीदास से कालीदास मलीका ने कहे चे, के मलीका थोड़ू दूध होई, तो तू कोई भोजन, बच्चू वार साब, तो ए वाशन नी अंदर तो लईने, आवे, हमें यहां सुझे, भोजन ने भाण, भाजन इदले, के कोई पात्र अथवा बर्तन को युँ वासन होए तो ये वासन नी अंदर थोड़ूक दूद लईने आवे युँ काली दास चे ये काली दास मल्लीका ने कहे छे मल्लीका माने दूद ओटकर रखा है देखती हूँ मल्लीका चे मल्लीका का चे के माने लेके मल्लीका नी माता चे यहने दूद को ओट कर ओट कर उकाडी ने चुले के निकट रखे बरतनों के पास जाकर देखने लगती है अने मल्लीका चे मल्लीका अंदर जाई चे अने चुलो चे चुलानी बाजू माँ जितला पन वासन चे ए वासन माँ जेने जूवे चे अभी अभी दो तीन राज करमचारियों को हमने घोडे पर जाते देखा है मा कहती है कि जब भी ये लोग आते है कोई न कोई अनिश्ट होता है वर्षा के रोमांच के बाद मुझे यहां सब बहुत विचित्र लगा दूद का बरतन उठा कर दूद खुले बरतन में उडेलने लबती है मा आज बहुत रूष्ट है कालिदास हरन सावक को बाहो से जुलाते जुलाने लगता है वसुझे के मली का चे मली का दूद लेवा माटे जाई चे तो ए जुवे ने कहे चे के तेनी माता है दूद शे दूद उकाडी ने मुक्यू छे तो के हुँ जही ने जुव चू तो अंदर जैने जुवे चे तो इटला मा तिया गड़ी बेत्रोन राज कर्मचारी येले के जे सैनी को चे तो एमने जता मली का जोवे छे तो एनी मा छे ए पाची एनी माता छे कहे छे कि ज्यारे पन आ राज कर्मचारियों लेके राज्येना सैनी कोने कर्मचारियों आवे छे त्यारे कईक ने कईक अनिष्ट अनिष्ट इडले सुधसे अनिष्ट इडले हानिकार अथवा बुरा लेके ज्यारे राज कर्मचार्यों आवे चे त्यारे कईक नुकसान कारक अथवा तो कईक खराब घटना गाम्मा बने चे यहुँ मल्लीका चे मल्लीका नी माता बोले छे वर्सा के रोमांच के बाद मुझे यह सब बहुत विचीतर लगाए लेके थोड़ीक वर्सात पड़े छे अने वर्सात पड़े या पच्छी यहनी माता जेरे आरी ते बोले छे तेरे मल्लीका चे मल्लीका विचारे छे के अनी माता रोज आओ बोलती नती पन के आज आओ बोले छे के जेरे आ लोको आवे छे तेरे कहिक नों के खराब बने छे तो इस आपड़ी अने मल्लीका चे मल्लीका ने यू लागे छे के कईक घटना बनी चे के जेना कारणे यानी माता आव दिते विचीतर वर्तन करी रही चे ले के वर्षा के रोमांज के बाद मुझे यह सब बहुत विचीतर लगा ले वर्षात बंथ है जाई छे अने पची यहनी माताव वर्तन करे छे जोई यहने तेने थोड़ो वीची तर लागे छें के कई कारण होगो जोई दूद का वर्तन उठा कर दूद खूले वर्तन में उडलने लगती ले केसू करे छे दूद गरम था यहलू है छे तो बिजू वासन ले छे ए वासन मा थी एक वासन मा थी उचु करे छे ने बिजा वासन मा थी पाचु यह मना खे लेके दूद ठंडू करवा माटे ते एक वासन मा थी बिजा वासन मा नाके छे पने ते कहें जे के मा आज बहुत रूष्ट है लेके तेनी माता जे एनी माता आजे रूष्ट रूष्ट एले के तेनी माता जे ए आजे तेना उपर बुस्य थायली छे इले एना थी रूष्ट एले नाराज थाय भला शुध अजे नाराज लेके आजे तेनी माता जे एनी माता मल्लीका नी माता तेना उपर आजे नाराज छे अने कालिदास से कालिदास अरणनू जे बच्चू छे ए हरणना बच्चा ने पुतानी बाहो मालाई अने आवे छे कालिदास हम पहले सुखी है हमारी पीडा धिरे धिरे दूर हो रही है कालिदास से कालिदास कहें के हम पहले से सुखी है हमारी पीडा धिरे धिरे दूर हो रही है हम स्वस्त हो रहे है न जाने इसके रुई जैसे कोमल सरीर पर उससे बान छोड़ते बना कैसे वह कुंचाल भरता मेरी गोधी में आ गया मैंने कहा तुझे वहां ले चलता हूँ जहां तुझे अपनी मा कीसी आखे और उसका साही स्नेह मिलेगा अवे सुचे के कालीदास से एकालीदास हरणना बच्चाने लईने आवे चे तो एक कहे चे के हम पहले से सुकी हेले के अवे तने पहला करता सारू छेम केम के तैने घीनों लेपने वो लगावाम आवे चे तो एक 스트ाएक पहला करता तने अत्यारे सारू छेम और तारी जे पीडा चे एबीडा दिमे दिमे दूर थाई रही चे और तुस्वस्त थाई रहो आविरी ते काली दास छे एकाली दास हरण ना बच्चा साथे वाद करे छे अने ते बोले छे के न जाने यू कौन हसे के जेने आ कोमड सरीरूपर बान छोड़ता छोड़वानों विचार आवें वह कुँचाल भरता मेरी गोदी में आगाया अवेसु क्याजे कुँचाल एकले छलां गत्वा उचाल ना इले के जेरे तेने बान वागे जे ते कुँचाल भरता इले के ते उचरता कुदता कुदता हैं चलां गत्वा तो उचाल इले के ते कुदता कुदता मारी गोदमा आवी ने बेसी जाए छे तो मेंने कहा इले के जेरे ते तेनी पासे आवी जाई छे ते यारे कालिदास से कालिदास कहें चे के में तेने किदू के हूं ते जग्याए लई जवोचू जे जग्याय तारी माता रहे छे अने तने यू आता वरण मर से तेवी जग्याय हों तने लई जो छो मल्लीका की ओर देखता है मल्लीका दूद लिये पास आ जाती है लेके आरी ते हरणना बच्चा साथे कालिदास वात करे छे अने ते मल्लीका नी सामे जूवे छे तो मल्लीका छे ए मल्लीका दूद लई अने तेनी पासे आवे छे मल्लीका सच मा आज बहुत रूष्ट है मा को अनुमान हो गया कि वर्षा में में तुम्हारे साथ थी नहीं तो इस तरह भीग कर न आती मां को अफ़ात की बहुत चिंता रहती है अवेसु छे के मली का छे इं मली का काली दास ने कहे छे के आज एउ लागे छे के मारी माता छे इं माता माराथी नाराज छे एनु सुकारण छे के काली दास औने मली का बनने साथे होई छे अने जहरे वर्साद पड़े शे तेरे बनने साथे होई शे तो बनने वर्साद मा पलडी ने घरे पाच्छा आवे शे तो एना कारणे तेनी माता शे एनी माता शे एनी माता शे बहुँ खोटू लागे शे क्या रिते तेमनी दीकरी छे एक कालिदासनी साथे वर्षाद मा फरी अने पाची आवी छे तो के गामना लोको बरार अपवाद की बहुत चिंतेले के लोको के विवातों कर से सुच यहां के मल्लीकानी माता छे यह आऊ विचारे छे के तेमनी युवान दीकरी छे यहां दीकरी आटीते आज्यां युवक साथे वर्षाद मा साथे है पलडी अने घरे पाची हावे छे तो के तेमना गामना लोको छे गामना लोको तेनी के वी वातों कर से म तो यहां विचारी औने इले मल्लीका छे मल्लीकानी खबर पड़ी जै छे के एना कारणे के जेरे वर्षात पड़े तेरे हुँ तमारी साथे हती येना कारणे आजे माता ये लेके तेनी माता छे ए तेना थी नाराज हो येव लागे छे कालिदास दूद मुझे देदो और इसे बाहो में लेलो कालिदास मली काने कहे लगे लेके तूद का भाजन उसके हाथ से ले लेता है मली का हरीन शावक को बाहो में लेकर उसका मुख दूद के निकट ले जाती है कालिधास बाजन को उसके और निकट कर देता है हम दूद नहीं पीएंगे नहीं, हम ऐसा हट नहीं करेंगे हम दूद अवश्य पीएंगे अवश्य उगे तुझे? के कालिधास से, ये कालिधास मल्ली काने कहे छे के दूदनू वासन तुमने आपी दे अने तु आ हरणना बच्चाने बाहोमा लईले, पूतानी पासे लईले तो एसु करे चे के दूदनू वासन लईले चे अने जे वासन चे ये आत्मा पकडे चे अने मल्ली का चे, ये मल्ली का हरणनू जे बच्चू चे हरणना बच्चाने पोतानी पासे राखे छे अने जे हरणना बच्चानू मो छे ए मो नी पासे दूद छे ए दूद पासे लई जाई छे अने कालिदास छे ए कालिदास इजे वासन छे दूद नूँ इवासन हरणना बच्चानी पासे लई जाई छे अने कहे छे के हम दूद नहीं पीएंगे ले बोले छें के तू आजे दूद नहीं पीएंगे ले नहीं हम एसा हट नहीं करेंगे ले के तारे दूद पीवानू छ आवी रिते कालिदास छे एक कालिदास हरणना बच्चाने कहे छे राजपूरुस दंतूल ड्योडी से आकर द्वार के पास रुख जाता है क्षण भर वह उन्हें दीखता रहता है कालिदास हरीन को मुँसे दूद पिला देता है अवे सुचे के एक राजपूरुस ये लेके एक राजजयनो कर्मचारी छे ए राज कर्मचारी दंतूल ड्योडी से आकर द्वार के पास रुख जाता है धुलेटी धीलेटवाल देहली जैलेकर काह् ich राजपूरु गर मिलिएप दंतुल राजपूरु गर्फे लेक कुमार सैंहिक आयेम तो यह राजपूरु से ईह से राजपूरु कालीदास्च यह गर है कालीदास्च ना कि दो आर पासे लेके दरवाजी आई ने उपो रही जाई छे अने क्षण भर लेके थोड़ा क्षण माटे ते त्यानी सामे जोतो रहे छे तो कालिदास चे ये कालिदास सु करे छे के हरण नुझे बच्चू छे ये हरण ना बच्चा ने मोठा मा ते वासन थी दूद पिवडावी रहो होई छे एसे एसे एम इले कालिदास से कालिदास दूद पिवडावता कहे छे के आवी रीते तारे दूद पिवानों छे दन्तुल बढ़कर उनके निकट आता है अवे जे राजपूरुष से राजपूरुष सु करे जे दर्वाजे उपोह वाई छे पन तियां थी आगड़ वदे छे अने आगड़ वदी अने कालिदास नी पासे आवे छे लेके तेना घरमाते प्रवेस करे छे दन्तुल दूद पिला कर इसके कोमल मास को और कोमल कर लेना चाहते हो कालिदास और मली का चौक कर उसे देखते है मली का हरिन शावक को लिए थोड़ा पीछे हट जाती है कालिदास दूद का भाजन आसन पर रख देता है हवसूचे को दन्तूल छे लेके जै राजपूरुष कालिदास पासे आवे छे अने आवी एने कालिदास ने कहे छे के दूद पिवडावी अने आ जै हरन नु बच्चू छे एनू जै कोमड मास छे ए कोमड मास ने तमे वधारे कोमड बनावा माहगो छो आब तो आउसाबडी अने कालीदास अने मलीका छे ये बनने आश्चर्य चक्कीत थई जाई छे अने मलीका छे ये मलीका अरणना बच्चाने लई अने थोड़ी पाछर पड़ी जाई छे अने कालिदास से इक कालिदास दुधनू जे वासन छे इवासन आसन पर मुकी दे छे कालिदास जहां तक मैं जानता हूँ हम लोग परिचित नहीं है तुम्हारा एक औ परिचित घर में आने का साहस कैसे हुआ दंतुल एक बार मलीका की ओर देखता है फिर कालिदास की और आवे कालिदास से कालिदास ए दंतुल एटले के राज पूरुस्ने कहें छें के जहां सुधी हुँ जानू छू तिहां सुधी आपने कोई परीचीत नती लेके आपने एक बिजाने उड़कता नती तो तमें आरी ते कोई अपरीचीत व्यक्ती ना घरमा प्रवेश करो छो लेके आतली बधी तमारी हिम्मत के वी दिते थाई के तमें कोई अजानिया व्यक्ती अथवा तो अपरीचीत व्यक्ती ना घरमा तमें आवी जाओ छो है तो कि आटली भदी तमारी हिम्मत के विधित है तो दन्तुल छे, दन्तुल सुकरले के राजपुरुस से राजपुरुस पहला मल्लीका नी सामे जोवे छे औने पची कालीधास नी सामे जोवे छे दन्तुल कैसे आकस्मिक बात है कि ऐसा ही प्रश्ण में तुमसे पुछना चाहता था हमारा कभी का परिचे नहीं फिर भी मेरे बान से आहत हरिन को उठाले आने में तुम्हें संकोच नहीं हुआ यह तो कहो कि द्वार्तक रक्त बिंदुओं के चिनह बने है अन्य था इन बादलों से घीरे दिनों में तो तुम्हारा अनुशरण कर पाता हसुजे के दन्तुल छे दन्तुलेले राजपूरूस से राजपूरूस कालिदास ने कहे छे के ज्यासुदी हुँ जानू छुएं परहर के एक आकस्मिक बाद छें के ज्यो प्रश्ण तमें मने कर्यो एवज प्रश्ण महारा मनमा पन थाई रयो हतो उपन तमने एट प्रश्ण पुछवा मागू छू के क्यारे आपनों परिचय थयो नथी औने आपने एक बिजाने ओड़कता पन नथी तो के कोईना बाण लेके मारा बाण थी घायल थयेलू जिया हरणनू बच्चु छे तो एके हरणना बच्चाने तमें उठाईने लईने आवी गया तो एह हरणना बच्चानों सिकार में करयो तो वहने तमें लईने आई गया तो ए लईने आवता तमने जरापन संकोच थयो नई आवी रिते ए राजपूरूस छे ए राजपूरूस कालीदास ने कहे छे यह तो कहो कि द्वार्तक रक्त बिंदुले आगड राजपूरूस छे राजपूरूस कहे छे के तो सारू छे कि तमारा घर सुदी आ हरण नु बच्चु आवी विल्येकर हुँ त्याणी अनुसरर नुशू खिया छे कि हुँ इह हरण ना बच्चाने जेयां बाण वाग्योथ्य वन्ये त्यमा थी लोई टपकतू हतू तो कि यह रैण ना बच्चाना जेयां थी लोई निकर तुँ अतु तो ये लोईना जे बिंदु हो ये टपक तुँ ये टपका हाता ये टपका ना जे चिन हो ये लोईना बिंदु हो ये बिंदु अनी पाचर पाचर आयो अने तमारा घर सुधी हूँ आभी सक्यों ये लेके सुझे के जे राजपूरुष से राजपूरु लईनी आवैचे इने ज़ें बाण वागियू होई यहाने जग्याए तियाने लोई निकरतु होई अन्ने लोई निकरे चो तो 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 Tara ती लोई ना टपका निचे पड़े चे तो यहीं ज़े टपका पड़े होई यहनी शोत्ता स्ोत्ता यह राजपुरुस से पाछड पाछड आवी ने तो मने खबर ना पड़त कालिदास देख रहा हूं कि तुम इस प्रदेश के निवासी नहीं हो इले कहे छे के तमने जोई ने मने युँ लागी रहु छे के तमें आ प्रदेश ना निवासी इले के रहवासी न थी दंतुल वियंग्यात्मग हसी हसता है ले के ते राजपुरुष छे के राजपुरुष कालिदास नी वाद सामड़ी अने जोड़ती हस्वाला लागे छे हम व्यंग्यात्मक हसी एले चिढाने के अंदाजवाली हसी बरार्शुद हसे व्यंग्यात्मक हसी एले के सामेवाड़ो व्यक्ति तेना पर गुस्षो करे इवी रिते व्यंग एले के तेना गुस्षो आवे इवी रिते ते सामे हसे दंतुल में तुम्हारी द्रश्टी की प्रशंसा करता हूँ मेरी वेस भुसा ही इस बात का परिचय देती है कि में यहां का निवासी नहीं हूँ वेस इराजपुरुस से राजपुरुस कालिदास ने उत्तर आपता कहे छे के हुँ तमारी द्रश्टी ये लेके तमारी जोवानी अथवा तमारी निरीक्षन करवानी जे सकती छे येनी हुँ प्रसंसा करू छो के मारी वेस भुसा ये लेके मारो जे पहर वेस छे ये पहर वेस जोई अने तमने खबर पड़ी गई छे लेके एनो परिचे थाई गयो चे के हुँ अईयानो निवासी न थी इले ये राजपूरुस से राजपूरुस कालिदास ने कहे चे के हुँ तमारी प्रसंसा करू चू अने तमे आवी रिते तमे निरिक्षन करी अने मानस ने उडखी जाओ चो माटे हुँ तमारी प्रसंसा करू छुयां कालिदास में तुमारी वेस भूसा को देखकर नहीं कह रहा और कालिदास जवाब आपता कहाँ छे क्यों तमारी वेस भूसा एलेके तमारो पहर वेस नहीं उचे ये जोई यने हुँ कई रहो न थी दंतुल तो क्या मेरे ललाट की रेखाओ को देखकर जान पड़ता है चोरी के अतिरिक्त सामुद्रिक का भी अभ्यास करते हो वह सु कहाँ छे ये राजपूरुस से राजपूरुस सु कहाँ छे केसु तमे मारो पहर वेस जोई ने तमने खबर न थी पड़ी तो केसु मारा कपाड नी जे रेखाओ छे ये रेखाओ ने जोई ने तमने खबर पड़ी गई के हूँ आविस्तार नो रहवासी न थी है जान पड़ता है चोरी के अतिरिक्ति लेके मने वू लागी रही छे के तमे चोरी नी साथे साथे सामुद्रिक का भी सामुद्रिक एले हस्त रेखा ये लेके तमे चोरी नी साथे साथे हस्त रेखा है ये लेके हाथनी जे रेखाओ छे ये हस्त रेखा विद्या चे आतनी रेखाओ मा ते लेके ये तमे जोती चो ये मने लागी bowl छे बोल identify ये शुझे ये राजपूरुस चे राजपूरुस आरेते कालिदास ने कहे छे के तमने जो मारी वेस भूसा है लेके मारो पहर वेस ने उजोईने खबर ना पड़ी तो के तमें मारा कपाड नी जे रिखाओ छे रिखाओ जोईने तमने खबर पड़ी है अध्वा तो मने उलागे छे के तमें चोरी तो करो जो पुन साथे शादे सामुदृक, सामुदृक इल्ये के हस्त रेखा विद्या जोले के जोतिस ना पण जान कार छो योतिस हो ही जे तो जोतिस आपड़ा हाथ नी जे रेखाओ छे इए रिखाओ जोई यने तमने कहे के तमारू भविश्य गयोँ हुआ सें तो आरीते राजपूरुष सी राजपूरुष कालिदास ने कहेछे के तमें जोती स्विध्यापन जानों सें मल्ली का चोट खाई सी कुछ आगे आती है मल्लीका आरी ते बनने वच्चे बहस आई छे एक बिजास आदे ते वो विवात करे छे तो मल्लीका छे मल्लीका थोड़ी का अगड़ आवे मल्लीका तुम्हे एसा लांचन लजा ते लज्या नहीं आती मल्लीका चे अवे मल्लीका धन्तोल ने बिणके बिणी जिए राज़ पूरुश शे राज़ पूरुश ने कहे छे के लान्चन यदि लगाए दोस, मललीका, यह राजपूरूस ने कहे चेंगे तमने आरते कोई ना उफ़र दोस लगारता, अजवा तो लान्चन लगारता सरम आवती नतियम, यदिके लज्जा नतियान लगारती, यदिके सरम आवती नति, दंतुल ख्षमा चाहता हूँ देवी परन्तु यह हरेन शावक जिसे बाहो में लिये है मेरे बान से आहत हुआ है इसलिए यह मेरी संपती है मेरी संपती मुझे लोटा देंगी दंतुल शे यह दंतुल मल्ली काने वाद करता कहे चे कि समाच आता हूँ देविये लेके मने माप करो देवियें पण तमें जी हरणना बच्चाने पोताना बाहो माई लेके पोताना खोडामा लईने उभा छो तो ये हरणनू बच्चू छे ये हरणना बच्चू मारी मारा बान थी गायल थयू छें माते ते मारी संपती छे तो के तमें हरणना बच्चाने मने पाचु आपी दोयें आरी ते राजपूरुस से राजपूरुस मल्लिकाने कहे छे कालिदास इस प्रदेश में हरीणों का आखेट नहीं होता राजपूरुस तुम बाहर से आये हो इसलिए इतना ही परियाप्त है कि हम इसके लिए तुम्हें अपरादी न माने कालिदास से कालिदासु कह चे कि आप विस्तार मां हरण चे ये हरण नों सिकार करवो नहीं तो कि आप विस्तार मां हरण नों सिकार करवो नहीं राजपूरुसें परन्तु तमें अहियाना रहवासी नथी इलेके कदा तमने खबर हसे नई अने तमें भूलती आ गुनों कर्यों चे तो कई वादो नहीं हैं इलेके तमने खबर नथी अने भूलती तमारा थी आओ गुनों थाई गह चे अपराद मानता नथी दंतुल तो राजपूरुस के अपराद का निर्णई गाम वासी करेंगे ग्रामीन युवक अपराद और नियाई का सब्दार्थ भी जानते हो हवे राजपूरुस दंतुल छे दंतुल सु क्या छे के हवे राजपूरुस ये अपराद येलेके गुनो कर्यो छे के नहीं कर्यो येनो नीर्णाई पन गामना लोको कर्षे के तु ग्रामीन युवक छे अपराद अने न्याई छे ये न्याई नो सब्दार येलेके येनो खबर पड़े छें के अपराद कोने केवाई अने न्याई कोने केवाई येनो और्थ तने खबर पड़े छे, आउँ दन्तूल छे, इदन्तूल काली दास ने कहे छे. तो आरीते, आवीरीते काली दास छे, इक काली दास ने वाद करे छे. आवीरीते, दन्तूल छे, दन्तूल ने काली दास ने कहे छे, काली दास सब्द और अर्थ राजपूरूसों की संपती हे, जानकरिय आश्चरिय हुआ. इले, असू छे, के काली दास से, इकाली दास कहे छे, के सब्दो अने अर्थ, लेके कई सब्द नो कई अर्थ थाई छे, इह राजपूरूसों की संपती छे, बेलार इह जानी अने आजे मने आश्चरिय थाई छे. दन्तुल समझदार व्यक्ति जान पड़ते हो, फिर भी नहीं जानते की राजपूरूसों के अधिकाल बहुत दूर तक आते है, मुझे देर हो रही है, यह हरिन सावक मुझे देदो. ले, यह राजपूरूस चे, राजपूरूस कहे छे, के जोई ने तो तू बहुत समझदार व्यक्ति हो यह लागे छे, यह छता पन तू जान तो नथी, के राजपूरूस चे, राजपूरूस चे, लेके राजजे ना जे कर्मचारी होई छे, अत्वा जे राजा ना कुमा तो कि राजपूरुष नू अधिकार बहुत दूर सुधी लागे छे अने कहे छे कि मारे आजे मोडू थई रोई छे तो कि यहां हरण नू बच्चु मारू छे तो तुमने आपी दे ब्रार तो अहिया सुधी आजे नाटक छे ए नाटक आपड़े अहिया सुधी राखी सु पने जे बाकी नू छे यह आपड़े आगणना वीडियो मा समझी सुधू